माने प्रवाम्ति जी आधरने अध्यक जी आज का ये दिवस लोक तंत्रे की एक महान परंपरा का महत्मपुण दिवस है सत्रवी लोकसभा ने पांच वर्ष देश सेवा में जिस प्रकार से अनेक वीद महत्मपुण निल्नाय किये अनेक चुनोतियों को सबने अपने सामर्थ से देश को उची दिशा देने का प्यास एक प्रकार से आज का दिवस हम सब की उन पांच वर्ष की वैचारी क्यात्रा का राष्ट को समर्पित उसमय का देश को फिर से एक बार अपने संकल्पों को राष्ट के चर्णों में समर्पित करना ये आफसर है ये पांच वर्ष देश में रिफार्म, पर्फार्म एंड ट्रांस्फॉर्म ये बहुत रहर होता है कि रिफार्म भी हो पर्फार्म भी हो और हम ट्रांस्फॉर्म होता है अपनी आखों के सामने देख पाते हो एक नया विश्वास भरता हो यह अपने आप में 17 लोकसभा से आज देश अनुभव कर रहा है और मुझे पक्का विश्वास है कि देश 17 लोकसभा को जरूर आश्रिवाद देता रहेगा इन सारी प्रक्रियाओं में सदन के सभी मानिय सदस्यों का बहुत महत्वपुन रोल रहा है बहुत पपुन भूमी का रही है और यह समय है कि मैं सभी मानिय सांसदों का इस ग्रुव के नेता के नाते भी और आप सब के एक साथी के नाते भी आप सब का अभिनंदन करता हूं विशेश रुपे अधर नियद्यक जी मैं आपके प्रति भी रदय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूं पांचों वर्ष कभी-कभी शुमित्रा जी मुक्त हाश्य करती थी लेकिन आप हर पल आपका चहरा मुस्कान से भरा रहता हूं यहां कुछ भी हो जाए लेकिन कभी भी उस मुस्कान में कोई कमी नहीं आई अनेक भी परिस्थित्यों में अपने भावति संतुलित भाव से और सच्चे अर्थ में निश्वक्ष भाव से इस सदन का मार्दर्शन किया, सदन का नित्रुत्व किया, मैं इसके लिए भी आपकी भूरी भूरी प्रसाउंशार बता हूं अक्रोष के पल भी आए, आरोप के भी पल आए, लेकिन आपने पूरे धहर्य के साथ इन सभी सित्यों को समालते हुए और एक सूजबूज के साथ, आपने सदन को चलाया, हम सब का मार्दर्शन किया, इसके लिए भी मैं आपका भारी हूँ अधरिने सभापती की इस पांच वर्ष में इस सदी का सबसे बड़ा संकट पूरी मानव जात ने जहला कौन बचवेगा, कौन बचपाएगा, कोई किसी को बचा सकता है के नहीं बचा सकता ऐसी वो अवस्था थी, ऐसे मैं सदन में आना ये भी अपना घर छोड़के निकलना ये भी संकट का काल था उसके बाद भी जो भी नई व्यवस्थाएं करनी पड़ी आपने उसको किया देश के काम को रुकने नहीं दिया, सदन की गरिमा भी बनी रहे और देश के आवश्यक कामों को जो गती देनी चाहिए वो गती भी बनी रहे और उस काम में सदन की जो भूमी का है वो रती भर भी पीछे नहीं रहे इसको आपने बड़ी कुसलता के साथ सम्हाला और दुनिया के लिए गुधान के रुप में अधर ये सभापती जी मैं मानिय सांसदों का भी इस बात के लिए एक बार आभार वेक्त करना चाहता हूं कि उस कालखन में देश की आवश्यक्ताओं को देखते हुए सांसद निधी छोड़ने के प्रस्ताव मानिय सांसदों के सामने रखा और एक पल के विलंब के बिना सभी मानिय सांसदों ने सांसद निधी से मुक्त इतना ही नहीं एक देश वासियों को पॉजिटिव मेसेज देने के लिए अपने आचरन से समाज को एक विश्वास देने के लिए सांसदों ने अपनी सेलरी में से तीस प्रतिशत कटोती का निर्णे समने खुद ने किया ताकि देश को भी विश्वास हुआ कि ये सबसे पहले छोड़ने वाले लोग है और अधरनिय सभापति जी हम सभी सांसद बिना कारण साल में दो बार हिंदुस्तान के मिडिया के किसी ने किसी कौने में गाली खाते रहते थे कि ये सांसदों के इतना मिलता है और केंटिन में इतने में खाते हैं बाहर इतने में मिलता है केंटिन में इतने में मिलता है यहाने पता नहीं बाहर नोट लिए जाते थे में और सांसदों ने कभी भी विरोध नहीं किया शिकायद भी नहीं किया और सभी सांसदों की बिना कार लिती फजेत करने वाले लोग मजे लेती थे उससे हम सब को आपने बचा लिया इसकलिए भी मैं आपका आभार वेखे करता हूँ कि आदेने सभा पती दी यह बात सही है कि हमारे कई लोग सभा के शाटर भी हो सोला भी हो पंगरा भी हो कि संसद का नया भवन होना चाहिए इसकी चर्था सबने की सामोई गुरूप से की एक सफर से की लेकिन निर्णे नहीं होता था यह आपका नितुत्व है जिसने निर्णे किया चीचों को आगे बढ़ाया सरकार के साथ लेकिन बिटिंगे की और उसी का परणाम है कि आज देश को यह नया संसद भवन प्राप्त हुआ है अधेने सभापति जी एक संसत के नए भवन में एक विरासत का आउंस और जो आजहादी की पहली पल थी उसको जीवन तरखने का हमेशा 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 हमारे मारदर्श्य गूप में यह संगोल को यहां स्थापित करने का काम और अब प्रतिवस उसको सरिमोनियल इवेंट के रूप में उसको हिस्चा बनाने का एक बहुत बड़ा काम आपके नेत्रुत्म में हुआ है जो भारत की आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा हमें आजहादी की उस प्रसम पल के साथ जोड़ के रखेगा और आजहादी की वो पल क्यों थी, हमें वो याद रहेगा, तो देश को आगे ले जाने की वो प्रेणा भी बनी रहेगी, उस पवित्र काम को आपने किया है, आदेनिय सभापती जी, ये भी सही है, कि इस कालखन में G20 की अध्यक्षता भारत को मिली, भारत को बहुत सम्मान म देश के हर राज्य ने अपने अपने तरीके से विश्व के सामने भारत का सामर्थ है, और अपने राज्य की पहचाम बहुभी प्रस्तूत की, जिसका प्रभाव आज भी विश्व के मन पर है, उसके साथ आपके नेत्रुतों में G20 के तरह P20 का जो सम्मेलन हुआ, और विश्व के अनेक देशों के स्पीकर्स यहां आए, और Mother of Democracy भारत किस महान परंपरा को लेकर के, किस democratic values को लेकर के सदियों से, हम आगे बढ़े हैं, ववस्ताएं बदली होगी, लेकिन democratic मन भारत का हमेशा बना रहा है, उस बात को आपने विश्व के स्पीकर्स के सामने, बख्खुवी प्रस्थूत की, और भारत को लोकतांत्री की ववस्ताओं में भी, एक प्रतिष्ठा प्राप्त कराने का काम, आपके नेत्रुत में हुआ। आदेने सभापती जी, मैं एक बात के लिए आपका विश्व सभिधन्दन करना चाहता हूँ, शायद हमारे सभिमान्य सांसदों का और मीडिया का भी उस तरफ ध्यान नहीं जया है। हम सम्विधान सदन जिसको कहते हैं, जो पुरानी सवसद, जिसमें महापुरुषों के जन्म जन्ति निमित, उनकी प्रतिमा को पुष्प चड़ाने के लिए हम लोग इकत राते हैं। लेकिन वो एक दस मिनिट का इवेंट होता था और चले जाते थे। आपने देश भर में इन महापुरुषों के लिए वक्तुर्त्वस पर्धा, निबंद्वस पर्धा का एक अभियान चड़ाया। उसमें से जो बेस्ट ओरेटर होते थे और बेस्ट ऐसे होते थे, हर राज्य से दो-दो बालक उछ दिन दिल्ली आते थे। और उस महापुरुष की जन्मजाहिनती के समय पुस्पवर्था के समय वो मोजूद आते थे देश के नेतावों के और बांध वो पुरा दिन भर रह करके उस पर अपना व्याख्यान देते थे, बे दिल्ली के अल्देशान पर जाते थे, वो सांसद की गतिवीदियों को सम करके देश के लाखों विद्यार्थियों को भारत की समसदिय परंपरा से जोड़ने का बहुत बड़ा काम पिला और ये परंपरा ये आपके खाते में रहेगी और आने वाले समय में हर कोई बड़े गर्व के साथ इस परंपरा को आगे बढ़ाएगा, मैं इसके लिए भी आपका आभिदंदन करता हूं, आदर नियत्यक जी, समसद की लाइबरेरी जिसको उप्योग करना चाहिए, वो खितना कर पाते थे, वो तो मैंने कह सकता हूं, लेकिन आपने उसके दरवाजे, सामान्य व्यक्ति के लिए खोल जान का ये खजाना, परंपराओं की विरासत, उसको आपने जन सामाने के लिए खोल करके बहुत बड़ी सेवा की है, मैं इसके लिए भी आपका रुदय से अभिनंदन करता हूं, पेपरलेस पार्लमेंट, डिजिटलाइजेशन, आपने एदुनिक टेकनोलोजी हमारी व्योवस्ता में कैसे बने, शुरू में कुछ साथ को दिक्कत रही, लेकिन अब सब इसके साथ आदी हो गई है, सब मैं देखता हूं, जब यहां बैटे हैं तो कुछ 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 करते रहते हैं, तो आपने आपने एक बहुत बड़ा काम आपने किया है, ये एक स्थाही विवस्ता हैं आपने निर्मान की है, मैं इसके लिए आपका बहुत आभार्वेर करता हूं, आदर नियत्यक जी, आपकी कुछलता और इमान्य साउंसदों की जागुरुकता, उन्स सब का सयुक्त प्रयास मैं कह सकता हूं कि जिसके कारण, शत्रवी लोगसभा की प्रोड़क्टिविटी करीम 97 परसंट रही है, 97 परसंट प्रोड़क्टिविटी अपने आप में प्रसंदता का विश्य है, लेकिन मुझे विश्वास हैं कि आज जब 17 लोगसभा कि हम समाप्ति की तरफ बढ़ रहे हैं तब एक संक्तिल पर लेकर कि 18 लोगसभा प्रोड़क्टिविटी वाली हमारी गारी वाली प्रोड़क्टिविटी वाली है, और मैंने देखा आपने रात रात बैट बढ़ करके भी हर सांसदों के मन के बात को आपने सरकार के धान में लाने का भरपूर प्रयास किया, मैं इन सभलता के लिए सभी मानने सांसदाओ का और सभी फ्लोर लीडर्स का भी रुदैशे आभार और अभिनन्दन व्यक्त करता हूं, पहले सत्र में, सत्रवी लोगसभा के पहले सत्र में, दोनों सदन ने तीस विध्यक पारिट की थे, यह अपने आप में रेकोर्ड है, और एक नएने बेंचमार्क, सत्रवी लोगसभा ने बनाए है, आधनी अधिक जी, हाजहादी के पच्चतर वर्ष, पुरा होने का उत्सव, हम सब को कितना बड़ा सभवागी मिला के ऐसे अवसर पर, हमारे सदन ने अत्यन्द महत्वूर कामों को नेत्रुत्व किया, हरस्थान पे हुआ, शायद ही कोई सामसद ऐसा होगा, कि जिसने आधाजहादी के पच्चतर वर्ष को लोकोटसव बनाने में अपने अपने ख्षेत्र में भूमी का अदान है की हो, यहने सचबुच में आधाजहादी के पच्चतर वर्ष को देश ने जीब भरकर के उत्सव से बनाया और उसमें हमारे मानने सामसदों की और इस सदन की बहुत बड़ी भूमी का रही है, हमारे समिधान लागू होने के पच्चतर वर्ष ये भी अवसर इसी समय इसी सदन को मिला है, इसी सभी मानने सामसदों को मिला है और समिधान की जो भी जिम्यवारियां उसकी शुरूवात इहां से होती है और उनके साथ ये जुड़ना आईए अपने आप में बहुत बड़ी प्रेयरख है, आधानिया देख जी, इस कारकाल में बहुती रिफॉर्म्स हुए हैं और गेम चेंजर हैं इकीसवी सदी के भारत की मजबूत नीव उन सारी बातों में नजर आती हैं एक बड़े बडलाव की तरफ तेज गती से देश आगे बड़ा है, और इसमें भी सदन के सभी साथियों ने भहुती उस्तम मारदर्शन किया है, अपनी हिस्यदारी जताई हैं और देश हम संतोष से कह सकते हैं कि हमारी अनेक पीडिया जिन बातों का इंतजार करती थी, ऐसी बहुत से काम इस सत्रवी लोग सभागे माध्यम से पूरे हुए, पीडियों का इंतजार खत्रों के अनेक पीडियों ने एक समिधान इसके लिए सपना देखा था, लेकिन हर पल वो समिधान में एक दरार दिखाई गेती थी, एक खाई नजराती थी, एक रुकावत चूपती थी, तेकि इसी सदर ने धारा तीन सो सट आर्टिकल तीन सो सटार शटार के समिधान के पूर्ण रूप को उसके पूर्ण प्रकास के साथ उसका प्रगटी करह हुआ और मैं मानता हूँ जब समिधान के 75 वर्ष हुए हैं, जिन-जिन महापुरुस्वा ने समिधान को बनाया है, उनकी आत्मा जहां भी होगी, जिरूर हमें आश्रवाद देते होंगे, ये काम हमने पूरा देते हैं, कश्मीर के भी, जमु कश्मीर के लोगों को सामाजी ग्णाय से बन्चीत रखा गया था, आज हमें संतोस हैं, कि सामाजी ग्णाय का जो हमारा कमिट्मेंट है, वह हमारे जम्मी कश्मीर के भाई भेनों को भी, पहुचा करके, हम आज एक संतोस के अनुरूती कर रहे हैं, अधर्णिये अध्यक जी, आतंगमात नासूर बनके देश के सीने पर गोलियां चलाता रहता था, माभारती की धरा, आए दिन रक्तरंजीत हो जाती थी, देश के अनेक वीद, होनहार लोग, आतंगमात के खारण, बली चड़ जाते थे, हमने आतंगमात के विरुत, सक्त कानून बनाए, इसी सदन्य बनाए, मुझे पक्का विश्वास है, कि उसके खारण, जो लोग ऐसी समस्याओं का जूजते हैं, उनको एक बल मिला है, मांशिक रुप के उसका कॉन्फिनस बढ़ा है, और भारत को पुन रुप से आतंगमात से मुक्ति का, उसमें एक ऐसास हो रहा है, और वो सपना भी सिद्ध होके रहेगा, हम पच्चतर साल तक अंग्रेजों की दिवही दंड सेहिता में जीते रहे, हम गरव से कहेंगए देश को, नई पीडी को कहेंगे, आप अपने पोते-पोती को कह सकेंगे गरव से, कि देश पच्चतर साल भले दंड सेहिता में जिया, लेकिन अब आने वली पीडी नय सेहिता में सिवीता और यही सक्षा लोग कंस्ता है, आधनिय देख जी मैं आपका एक बात के लिए और अभिनेंदर करना चाहूँगा कि नया सदन इसकी भव्यता वगेरे तो हाई ही लेकिन उसका प्रारंब एक ऐसे काम से हुआ है जो भारत की मूलभूत मानेताओं को बल देता है और वो नारी शक्ति बंदन अधिनिय जब भी जब भी इस नए सदन की चर्चा होगी तो नारी शक्ति बंदन अधिनियम इसका जिक्र फुक्र के जने एक और भले ही वो थोटा सत्र था लेकिन दुरगामी दिनर करने वाला सत्र था इस नए सदन की पवित्रकता का एहसांस उसी पल शुरू हो गया था जो हम लोगों को एक नई शक्ति देने वाला है और उसी का परणाम है कि आने वाले समय में जब बहुत बड़ी मात्रा में यहां हमारी मात्रा ये बहने बैठी होगी देश गवरों की अनुप्राइश तीन तलाग कितने उतार चड़ाव से हमारी मुसलिम बहने इंतजार कर रही थे अदालतों ने उनके पक्षमे निर्णे किये थे लेकिन वो हक उनको प्राप्त नहीं हो रहा थे मजबूरियों से गुजारा करना पूरा है को प्रकट रूप से कहें को अप्रकट रूप से कहें लेकिन तीन तलाग से मुक्ति का बहुत महत्वपुन और नारी शक् कुछ भी रहे हो उनका कुछ भी रहा हो लेकिन कभी ने कभी तो कहेंगे कि हां इन बेटियों को न्याए देने का काम भी करने करमें हम बहुत है इसे पीडियों से होता या न्याहन दे है और वो बहने हमें आशिरवाद दे रही है आधनिय अध्यक जी आने वाले पचीस वर्ष हमारे देश के लिए बहुत महपप है राजनीती की गहमा गहमी अपनी जगा पर है राजनीती क्षेत्र के लोगों की अपनी आशा आकांग्षा अपनी जगा पर है लेकिन देश की अपेक्षा देश की आकांग्षा देश का सप कल्प यह बन चुका है पटीज साल वो है जो देश इच्छिज परिणाम प्राप्त करके रहेगा की उन्डे सोतीं मि मात्मा गांदी जी ने दांडी की आतरा के जिघनमक का सत्यागर अधार गोशा होने के पहले लोगों को सामर्थ नज़र नहीं आया था या चहे सुदेश आंदुलन हो चाहे सत्यागर की पुरंपरा हो, क्या है नमक का सत्याग रहो, उस समय तो घटना चोटी लगती थी, लेकिन 1947 वो 25 साल का कालखन, उसने देश के अंदर वो जजवा पैदा कर दिया था, हर व्यक्ति के दिल में वो जजवा पैदा कर दिया था, कि अब तो आजाद होके रहा है, मैं आज देख र बच्चे के मुझ से निकला है, कि 25 साल में हम विक्सित भारत बना करें, इसलिए ये 25 साल मेरी दोज़ की युवा शक्ति के अत्यनत महत्पूर्ण का अलखन है, और हम मेंसे कोई ऐसा नहीं होगा, जो नहीं चाहता होगा, कि 25 साल में देश विक्सित भारत ना बने, हर किसी क्या सपना है, कुछ लोगों ने सपने को संकल बना लिया है, कुछ लोग शाहिए संकल बनाते देर हो जाएगी, लेकिन जूड़ना जहरेक होगा, और जो जूड़ भी नहीं पाएंगे, और जीवित होंगे, तो फल तो जुरू खाएंगे, इस मेरा अधर नियतिक जी, पांच वर्ष युवाओं के लिए, बहुती अइतिहासिक कानून भी बने हैं, व्यवस्था में पारदर्सित अलाकर, युवाओं को नए मोके दिये गए हैं, पेपर लीग जैसी समस्या, जो हमारी युवाओं को चिंतिक करती थी, हमने बहुती कठोर कानून बनाया है, ताकि उनके मन में जो सवाल या निसान था, और उनको व्यवस्था जो प्रति उनका घुस्था था, उसको एड्रेस करने का सभी मान्य सांसदों नहीं, देश के युवाओं के मन के भाव को समझ करके, बहुती महत्वपुन नेने किया है, आदर्निय अद्यक जी, ये बात सही है, कि कोई भी मानवजाथ, अनुसंधान के बिना आगे नहीं बढ़ सकती है, उसको नित्य परिवर्तन के लिए अनुसंधान अनिवाग्य होते हैं, और मानवजाथ का लाखों साल का इतिहास गवाँ है, कि हर काल्वे अनुसंधान होते रहें, जीवन बढ़ता चला गया है, जीवन का विश्तार होता गया है, इस सदने विधिवत रूप से कानुनी विवस्था खड़ी करके अनुसंधान को पोच्छान देने का बहुत बढ़ता का है, लेशनल विशर्ट फाउन्डेशन, ये कानून आम तोर पर रोजमरागी राजनिती की चर्चा का विश्य बंद नहीं पता है, लेकिन इसके परणाम बहुत दुर्गामी होने वाले हैं, और इतना बड़ा महत्वन काम ये 17 वी लोग सभा ने किया है, पुझे पक्का विश्वास है, देश की वाशक्ति वाश्य इस गवस्ता के कारण, दुनिया का रिशर्च और का एक हब हमारा देश बन सकता है, हमारा देश की वाश्य टालेंट ऐसी है, आज भी दुनिया की बहुत कंपनी ऐसी हैं, जिनके इनोवेशन के काम आज भी भारत में हो रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा हब बनेगा, यह मेरा पुरा विश्वास है, अधनिया अध्यक जी, 21 सदी में हमारी बेशिक नेट्स पुरी थरा बदल रही है, कल तक जिसका कोई मुल्य नहीं था, कोई ध्यान नहीं था, वो आने वाज़े होगा, बहुत अमुल्य बन चुका है, जैसे डेटा, पुरी दुनिया में चर्चा है, बेटा का सामर्थे क् हमने डेटा प्रोडेक्शन बिल लाकर के पूरी भावी पीडी को सुरक्षीत कर दिया है, पूरी भावी को एक नया सस्त्र हमने उसके हाथ पर दिया है, जिसके आधार पर वो अपने भविश को बनाने के लिए इसका सही इस्थवाल भी करेंगे, और डिजिटल पस्तल डा करते हैं, अपने अपना नहीं नहीं व्यवस्तान उकुल करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, और डेटा का उप्योग कैसे हो, उसकी भी उसमें गाइडलाइन से है, और एक प्रकार से प्रोटेक्शन का पूरा प्रमंद करते हुए, इसका सामर्थ कैसे आए, जिस डेटा को जो को गोल्ड माइन केते हैं, न्यू ओई केते हैं, बैस समतना वो सामर्थ है, भारत को प्राप्त हो, भारत इस शक्त के इसलिए विशेत हैं, क्योंकि विवीदताओं से भरा हुआ देश है, हमारे पाँ जिस प्रकार की जानकारिया और हमारे साथ जुड़े हुआ डेटा जो जनरेट होता है, सिर्व हमारे रेलवे प्रसेंजर्स का डेटा को देख ले, जुनिया के लिए बहुत बड़ा संसोधन का भीशे बन सकता है, उसकी ताकत को हमने पहचान करके इस कानूरी ववस्ता को दिया है, हादनिया, अदेख जी, जल, थल, नब, इस सदियों से इ जिकर अब समध्री शक्ति है, और स्पेश की शक्ति है, और साइबर की शक्ति है, ए ऐसी त्रिवीश शक्तियों का वुकाबला करनी का अवश्यक्ता उखड़ी हुई है, और विश्व जीस प्रकार के संक्रणों से गुजर रहा है, और विश्व जीस प्रकार की विचारे को लेने का सामर्थ भी बनाना है और उसके लिए आवशक स्पेस से जुड़े रिफॉर्म्स बहुत अनिवार्य थे और बहुत दुर्गामी दुर्ष्टी के साथ स्पेस के रिफॉर्म का काम हमार यहां हुआ है अधनियत्रिक जी देश ने जो आर्थिक रिफॉर्म किये है उसमें सतरवी के लोग सभागे सभी मान्य सांसर्दों कि बहुत बड़ी भूमी का रही है बीते वर्षों में हजारों कम्प्लाइंसिस बेवजय हम जन्ताचे नार्थन को ऐसी चुज़ों उल्जाय रखा यह गवनन्स की एक ऐसी विक्रित वेवस्ता है विक्सित हो गई उसमें से मुक्ति दिलाने का बहुत बड़ा काम हमार यहां हुआ है और इसके लिए भी यह सदन का बेहां फारी यहनि इस प्रकार के कम्प्लाइंसिस के बोज में सामानी बड़ती तो दब जाता है और मैंने तो एक बार लाल के लिए से भी कहा था हम जब मिनिमम गवर्मेंट मैक्सिमम गवर्नस कहते हैं मैं दिल से मानता हूँ कि लोगों की जिन्दगी में से जितना जल्द सरकार निकल जाए उत्रा ही लोग तंतर का सामर्कत जाए रोज मरा की जिन्दगी में हर डगर पे एक सरकार टांग क्यों वड़ा है हां जो अभाव में है उसके लिए सरकार हर प्रण मोजूद हो लेकिन सरकार का प्रभाव उसकी जिन्दगी को ही रुकावट बना दें ऐसी लोग तंतर नहीं हो सकता है और इसलिए हमारा मकसद है सामान ये मानवी की जिन्दगी से सरकार जितनी खड़ जाए कम से कम उसके जिन्दगी पर सरकार का नाता रहे वैसा समरुद्ध लोग तंतर दुनिया के सामने हमने आगे बढ़ाना चाहिए उस अपने को पूरा करेंगे आधानियस अद्यक जीट कम्पनीज एक्ट लिमिटें लाइबिलिटी पार्टरसिप एक्ट साथ से अधीक गैर जरूरी कानूनों को हमने हटाया है इसके लिए यह बहुत बड़ी आवश्यक्ता थी क्योंकि हब देश को आगे बढ़ना है तो बहुत सारी रुकावाटों से भारान अपड़ेगा हमारे कई कानून तो ऐसे हैं छोटी छोटे कानूनों से जेल में भरदो बस यहां तर कि फैक्टरी है और उसके सवचाले को छे मेने में एक बार अगर वाहिट वर्स नहीं किया है तो उसके लिए जेल थी वह कितनी बड़ी कंपनी का मालिक क्यों नहीं हो अब यह जो एक प्रकार की जो अपने आपको बड़े लिप्ट लिबरल कहते हैं उन लोगों की ऐडियोलोजी और देश कि आपको गरों में लिप्ट होती है वो फैट वाले लोग अपने लिप्ट लिपर करते ही है जी हर चीज कर लेते हैं तो यह जो समाज पर नागरिक पर भरोजा करने का काम धहुत तेजी से बढ़ाने का काम सत्रवी लोकसभाने किया है और दिसके लिए जन विश्वास एक्ट मैं समता हूँ 180 से ज़्यादा प्रावधान डी क्रिमिलाइज करने का काम क्या है जो मैं कहा है छोटी छोटी बात में जल में डाल देना यह डी क्रिमिलाइज करके हमने नागरिक को ताकर दी है वो इसी सदन ने किया है यही मान्य सांसदों ने किया कोड की चक्कर से जिन्दिगी बचाने के लिए बहुत महत्वपुन काम कोड के भार विवादों से मुक्ती उस दिशा में एक महत्वपुन काम मद्धिस्तरगा कारून उस दिशा में भी कि इसी माने साथ सदों ने बहुत बड़ी भूमे का अधा की जो हमेशा होश्य परते हैं किनारे परते हैं जिन को कोई पूस्ता नहीं था सरकार होने का उनको एहसास हुआ है हां सरकार है हम जब कोविड में मुफ्त इंजेक्शन मिलता था उसको भरोसा होता था चलिए जहान बज़ेए सरकार होना का उसको एसास होता है और यही तो सामान्य मानवी के जिन्दगी में बहुत आवश्यक होता है वह असा है का नानुफवत क्या होगा यह सृधिपादा नहीं होने चाहिए ट्रांसजेंडर समुदाए अपमानित मैसुस करता है और जब बार बार वह अपमानित होता था तो उसके अंदर भी विक्रुतियों के संभावना बढ़ती रहती थी और ऐसे विश्यों से सब लोग दूर भागते थे 17 भी लोग सभागे सभी मानने सामसदों ने ट्रांसजेंडर के पती भी संभेदना जताई और उनके जीवन में भी बहतरीं जिनकी बने और आज दुनिया के इंदर भारत ने ट्रांसजेंडर के लिए किये हुए काम है जो नेने किये इसकी चर्चा है दुनिया को बड़ा जब हम कहते हैं हमारे इवन हमारे माता बहनों के लिए प्रेग्नेंसिंग लेग्षभी स्विक्टी डिलीवी के समय के चुटी दुनिया के समरुद्धे देशों को भी अस्वर होता है अच्छा याने ये प्रोग्रेसिव निनाय यहीं पर हुए है इस 16-17,000 ट्रांस जेंडर को इनका आइडिन्दी कार दिया गया है ताकि उनके जीवन को और मैंने देखा अब तो मुद्रा युजना से पैसे लेकर के चोटा पटा वो बिजनेस करें लगी वो कमाने लगी है पदमा ये वोड हमने ट्रांस जेंडर को दिया है एक सम्मान की ज अबमान ये जिन्दगी आधनिये देख जी बहुत विकट काल में हमारा समय गया क्योंकि देड़ दो साल कोवीड ने हमारे पर बहुत बड़ा दबार लेकिन उसके बावजुद भी सत्रवी लोकसभा देश के लिए बहुत उपकारक रही है बहुत अच्छे काम किये हैं ल हो सकता है अगर आज वह हमारे बीच होते ता आज इस विजाइस हमारा में मौजूद होते लेकिन बीच में ही कोवीड की काणन हमें बहुत होनार साथियों को खोना पड़ा उसका दुख हमेशा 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 हमारे रहेंगे आधर यह देख जी शत्रवी लोकसभा का यंत अंतिम सत्रव और अंतिम अवर ही समझ लिजिए है लोक तंत्रव और भारत की याद्रा अनन्त है अनेक और ये देश किसी परपच के लिए है उसका कोई लक्ष है पूरी मानवजात के लिए है श्री अर्भिंदो ने देखा हो जाय स्वामी विवेक अनंजे ने देख लिकिन आज उन शब्दों में उस वीजन में सामर्थ हो था वह हम आखों के सामने देख पा रहे हैं दिनिया जिस प्रकार से भारत के महत्मय को स्विकार कर रही है भारत के सामर्थ को स्विकारने लगी है और उसको उसी आत्रा को हमें और स्वक्ति के साथ आगे बढ़ाना है कि अधर नियद्धिक जी कि चुनाव बहुत भूर नहीं है कि कुछ लोगों को थोड़ी गवराट रहती होगी लेकिन ये लोग कंदर का सहच आवश्यक पहलू है हम सब उसको गर्व से स्विकार करते हैं और मुझे विश्वाफ है कि हमारे चुनाव भी देश की शान बढ़ाने वाले लोग तंत्र की हमारी जो परमपरा है पुरे विश्व को अचंबित करने वाले अवश्य रहेंगे यह मेरा पक्ता भी स्वाइब कि अधिन देख जी मैं सभी मान्य सांसदों का जो सहयोग मिला है जो निरनेहम कर पाए हैं और कभी-कभी हमले भी इतने मज़दार हुए हैं कि हमारे भीतर की शक्ती भी खिल करके निकली है और मेरा तो परमात्मा की गुर्पा रही है कि मुझे जो तुनोती आती है तो ज़रा और आनन्द आता है हर तुनोती को हमसांगा करपवाए है बड़े आत्म इस्वास और विस्वास के सादम चले है आज राम मंदीर को ले करके इस सदन ने जो प्रस्ताव पारित दिया है विदेश की भावी पीजी को इस देश के बुल्यों पर परवर्द करदे की सम्वेधानिक शक्ति देगा यह सही है कि हर किसी में यह सामर्त नहीं होता है कि ऐसी चुछम है तो कोई हिम्मत दिखाते हैं कुछ लोग मैदान छोड़के बाग जाते हैं लेकिन फिर भी भविष्य के रेकोर्ड को देखेंगे तो आज जो व्याख्यान बहुए हैं जो बाते रखी गई हैं उसमें संवेधना भी है संकल्प भी है सहनुहूती भी है और सबका साथ सबका विकास के मंत्र को आगे बढ़ेना का उसमें तत्व है यह देश भूरे दिन कितने ही क्यों न गए हो हम भावी पीडी के लिए कुछ न कुछ अच्छा करते रहेंगे यह सदन हमें वो प्रेणा देता रहेगा और हम सामोहिक संकल्प से सामोहिक शक्ति से उत्तम से उत्तम परणाम भारत के नवजवान पीडी के आशा अकांशा के अनुसा आपका भार प्रक्रत करता हूं सभी मानने सामसा दोका भार प्रक्रत करता हूं बहुत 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 धन्यवाद